आप सभी का एक बार फिर स्वागत है SPN9 के इस खासकारी करम में और मैं हूँ आपके साथ फरहान जश्टिस मुल्ली धर का ट्रांसफर कर दिया गया है पंजाब चंडीगर है हाई कोर्ट में और जश्टिस मुल्ली धर ने अनुराग ठाकूर प्रवेश वर्मा कपिल मिश्रा के खिलाफ ऐफाइर दज करने का आदेश दिया था जल से जल रिपोर्ट पेश करने का भी आदेश दिया था उनके विवादित भाशनों को लेकर वह वीडियो आप सभी ने देखे हैं लेकिन बीते दिन की बात है दुपहर साड़े बारा बजे की राजीव चौक मेट्रो इस्टेशन है वहाँ पर एक समू था कुछ लोगों का जो नाले लगाते हुए नजर आ रहे थे गोली मारो सालों को जो शब्द बार बार सामने आ रहा था जिसके बाद देश हिंसा की लप्टों में जुलस गया जिसके बाद लोग संपिर्दाइकता का रास्ता पकड़ने लगे हिंसा उन्हें रास आने लगी वह बयान फिर सामने आया और कुछ लोग राजीव चौक मेट्रो इस्टेशन में जैसा की मैंने बताया गोली बारो सालों को देश के गद्दारों को यह भाशर यह नारा देते हुए नजर आ रहे थे उन्हें पुलिस ने हिरासत में भी ले लिया क्या हिरासत में लेना काफी है यह बयान यह नारे जो जिस तरह की घटना घटित हुई है कई बातों का इस पश्टी करन करते हुए नजर आ रही है यह घटना देखा जा रह है कि दिली में एक बहुत बड़ी हिंसा हुई है इस हिंसा को लेकर कौन ऐसे लोग है जिनके बयानों से यह हिंसा इतनी बड़ी हो गई कि करीब एक तालिस से जादा लोग वो अपनी जान गवा बैठे आम आदनी पार्टी के नेता है ताहिर हुसाइन उन पर भी आरोप लग में कह दिया है यदि आम आदनी पार्टी कोई नेता लिप्त मिलता है इस हिंसा में तो उसे दोगनी सजा दी जाए भले ही दोगनी सजा नहीं दी जाएगी लेकिन यहां अरविंद केजरी वाल का आत्म विश्वास बोल रहा है वह भेष्टाचारी नहीं है संपरदायक नह करना के चलते हैं घंसा नहीं होई है तभी तो अब तक कफिल मिश्वाइए एकदम आज़ाद हैं फरार नहीं किसी परकार की अए फ़ाइर नहीं ही फूस्ताच नहीं की जा रही यहां तक की जाज भी नहीं हो रही होगी मुझे पूरी उम्मीद है लेकिन इस हिंसा के हिंसा हो गई और आने वाले समय में यह बयान बार-बार दोहराया जाएगा बार-बार के इस तरह के घट्टा करम को भी दोहराया जा सकता है यहां आप तत्थियों की बात कर रहे थे तत्थि जो सामने आएंगे उसके आधार पर सज़ा दी जाएगी तो क्या यह तत्थि कम ह तथियों से हटकर भी लेकिन हमें सोचना होगा बहले हिम तथियों को लेकर किलमिष्रा पर आरोप लगा रहे हैं लेकिन तथियों से हटकर आप सोचिए कि अनृराग ठाकुर प्रवेश China किस तरह के बयान दे रहे थे बल्कि प्रवेश्ष करम ने तो उन बात को भी कहा थ दिया था यदि अवयद इस्थानों पर वह मस्जिदें बनी हुई है तो उन्हें साफ साफ हटा दिया जाएगा उन्हें खंडित कर दिया जाएगा फिर से 1992 चैसंबर 1992 की घटना को दोहरा दिया जाएगा यह प्रवेश वर्मा भी कहते हुए नजर आ कर यह तीन व्यक्ति प्रमुक्रूब से जिम्मेदार है यदि हम चौते नाम की बात करें तो पस्चिम बंगाल के भारतियंता पार्टी के पिरदेश अध्यक्ष दिलीब घोष का नाम भी हमें लेना होगा इस संब्द में आपकी क्या राय है अपनी राय देना बिलकुल भी ना भूलें कारिक्रम को लाइक करें जादा जादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें तब तक के लिए जासत दीजिए धन्यवाद